हेलो एस्टुडेंट्स कैसे हैं वेलकम टू क्वाइल्टी कोचिंग ऑनलान क्लासेश स्टुडेंट्स आज हम लोग का बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स का पार्ट फोर्थ वीडियो है पार्ट फर्स्ट सेकेंड थर्ड अल्रेडी हम डिसकस कर चुके हैं एक और हम मेमराइज कर दते हैं आपको कि हमने पार्ट फर्स्ट में पार्ट सेकेंड में और पार्ट फर्ड वीडियो में क्या पढ़ा है देखें पार्ट फर्स्ट वीडियो में हमने पढ़ा है कैपिटल ड्रोइंग एंड लाइबलिटीज Part 1 में हमने पढ़ा है Capital, Drawing and Liabilities Part 2 वीडियो में हमने पढ़ा है Assets and Its Type Assets क्या होते हैं और इसके Types क्या क्या है Part 3 वीडियो में हमने पढ़ा है Capital Receipt, Revenue Receipt, Capital Expenditure, Revenue Expenditure and Defered Revenue Expenditure ये 9 टर्म और डिसकस कर चुके हैं और आज हम लोग का Part 4 वीडियो है और Part 4 वीडियो में इस टर्म के बाद नेक्स टर्म हम डिसकस करने जा रहे हैं जो पहला टर्म आज का अमारा है Goods आज का अमारा पहला टर्म है Goods ओके स्टुएंट दखिए Goods क्या होता है Goods को हम लोग हिंदी में माल कहते हैं जिसे आप बिजनेसमेन अगर हैं या आपके फादर या मदर कोई भी बिजनेस से टालुकात रखते हैं तो आप माल सब सुने होंगे कि बिजनेस में माल आया है माल मेंस गुड्स आया है तो गुड्स आखिर होता क्या है Goods include all those things which are purchased for resale वो सारे सामान जिसको बिजनेस बेचने के उद्देश से खरीदा है उसे goods कहते हैं तो गुड्स means the things in which firms deals फर्म जिस चीज का डीलिंग कलता है रेगुलर बेसिस पर पर्चेज अन सेल कलता है उसे हम गुड्स कहते हैं ठीक है clear है Goods is also known as merchandise Goods is also known as merchandise Goods को हम लोग merchandise भी कहते हैं For example For a furniture dealer Purchase of chair and tables is term as goods While other business it is term as assets समझ यह इसका मतलब कहता है Furniture dealer के लिए Furniture dealer के लिए Furniture goods है वहीं दूसरे businessmen Like stationery के दुकंदार के लिए Furniture goods नहीं है उसके लिए fixed assets है ऐसे ही Stationery के दुकंदार के लिए Stationery goods है वही other businesses के लिए Stationery क्या है Expense है तो सीधे language में समझ यह कोई भी businessmen जिस चीज का dealing करता है Regular basis पे purchase and sale करता है वह सामान उसके लिए Goods है Furniture के दुकंदार के लिए Furniture goods है Stationery के दुकंदार के लिए Stationery goods है General shop बाले के लिए Grocery item goods है समझ भागे के लिए कोई confusion नहीं Okay अगर होगा तो पूछिएगा Comment section में Students अब हमारा next term है Purchages Purchages क्या होता है The term Purchages is used Only for the purchase of goods In which firms deals Business deals Purchages का मतलब होता है Business जिस चीज का dealing करता है Goods का dealing करता है Goods तो आपको समझ भागे जिस चीज का dealing करता है उसे Goods कहते है और अगर Business Goods खरीदता है Business में तो Goods जब खरीदता है उसके लिए क्याटर म्यूच करते हैं Purchages There are two types of Purchages Purchages दो तरह के होते हैं Cash Purchages दूसरा Credit Purchages जब Goods Cash में खरीदा जाता है जब Goods जब खरीदा हुआ जब खरीदा हुआ समान हम अपने Supplier को Return करते हैं उसे हम कहते हैं Purchage Return जब खरीदा हुआ समान समान को Return कर दियता है इसे Purchase Return करते हैं इसे Return Outward इसे Return Outward भी कहते हैं आपके मन में कुश्चन आगा कि सर जब समान खरीदे तो फिर रिटर्न क्यूं करेंगे हो सकता है वो Defective समान आगया हो हो सकता है पोड़क्ट लेट डिलीवर्ड हो गया हो तो हम खरीदा हुआ समान क्या कर देंगे Return कर देंगे या सेलर ने प्राइस ज्यादा चार्ज कर लिया हो कोई भी एक रीजन होगा तो Purchase क्या हुआ समान को जब हम Return करते हैं उसे Purchase Return करते हैं या Return Outward करते हैं It is deducted from the Purchases to calculate Net Purchases Net Purchases calculate करने के लिए Purchase में से हम क्या कर लेते हैं Purchase Return को Minus कर लेते हैं Means अगर आपको Net Purchases calculate करना है तो फॉर्मूला होगा Purchases minus Purchase Return Purchases Return या Return Outward ठीक है? कोई confusion? कि Net Purchases is equal to Purchases minus Purchases Return अगर कोई confusion होगा है Students तो हमारा Contact Number यहाँ पर दिया हुआ है आप कभी भी Call कर सकते हैं WhatsApp कर सकते हैं और अपना Confusion पूछ सकते हैं Contact Number है 8676080858 Students Next term है Sales Sales क्या होता है? The term Sales is used only for the sale of goods जब हम खरीदा हुआ समान बेजते हैं तो उसके लिए क्या term में उज़ करते हैं? Sales word उज़ करते हैं Sales means Sales word is used only for the sale of goods जब goods बेजते हैं तो उसके लिए Sales term में उज़ करते हैं Sales भी दो तरह के होते हैं एक होता है, Cash S Hill और दूस्रा होता है Credit Sills जब सामानsecond repo in cash में बेजते हैं Goods cash में sale करते हैं उससे Cash Sills कहते हैं और जब goods उधार में sale करते हैं Credit Sills कहते हैं Just likeambling purchase का reverse, Plus much purchase है Plus the purchase है, Cash Purchase and Credit Purchases These sales भी दो तरह क्यों होते हैं cash sales and credit sales, okay student, next term में हमारा sales return, next term में हमारा sales return, sales return क्या होता है, a part of sales, of goods, are actually returned by the purchaser, this is known as sales return, means कता है, बेचा हुआ सामान जो है, buyer return कर देता है, तो जब बेचा हुआ सामान, buyer return करेगा, customer return करेगा, उसे sales return कहते हैं, customer क्यों return करेगा, हो सकता है, customer को late product delivered हुआ हो, हो सकता है, customer से ज़्यादा price charge कर लिया गया हो, हो सकता है, defective product delivered क्या हो गया, कोई भी एक region अगर होगा, तो customer हमें सामान वापस करतेगा, उसे कहते हैं, sales return, जब बेचा हुआ सामान वापस आता है, उसे हम कहते हैं, sales return, it is also known as return inward, sales return को return inward भी कहते हैं, क्योंकि business के अंदर return आ रहा है, और purchase return को return outward, क्योंकि business के बाहर return ज़्यादा, it is deducted from the sales to calculate net sales, net sales calculate करने के लिए, sales में से हम sales return क्या करते हैं, minus करते है, sales minus sales return equal to net sales, अगर कोई confusion होगा, तो आप हमारे contact number पे, हमें call करिएगा, या WhatsApp पे message करिएगा, हम आपको reply करे Hi students, तो जैसा कि daily मैं question पूछता हूँ, पढ़ाय में topic में से, तो आज का भी हमारा question है, कि purchase return is also known as, purchase return is also known as, purchase return को क्या कहते हैं, पहला option आपके लिए है, return inward, दुसा है sales return, तीसा है return outward, और चौथा है goods, जो भी इन चार में से, जो भी option correct answer होगा, इस फिरिंदी blanks के लिए, आप वो answer comment box में जो लिखेगा, give answer in the comment box, comment box में आप हमें बताएं कि इसका correct answer क्या होगा, ओके student, और accountancy से regarding, student कभी भी कोई doubt हो, बेहिचक हम से पूछेगा, आपको हम हमेशा सहायता करेंगे, ठेके न, अभी lockdown चल ला है, आप घर पे रहिए, सुरक्षित रहिए, और घर से ही पढ करिए, कि सर इस topic का notes चाहिए, हम आपको send कर देंगे, thank you for watching our video, students, last में मैं एक बात कहना चाहूंगा, इस video को आप अधिक से अधिक अपने friends को share करिए, school friends को share करिए, ताकि वो जान पाएं कि commerce क्या चीज होती है, और अभी से भी वो पढ़ाई कर सके, और अभी तक अगर हमार चैनल को आप subscribe नहीं किये हैं, तो instantly subscribe कीजिए, और bell icon को जोड़ दवालेजिए, ताकि वीडियो upload होते ही, पहला notification आपको मिलेगा, धन्यवाद